प्रदेश अध्यक्ष ने सपा नेता आजम खान पर साधा निशाना कहा पूरे देश में ऐसा उल्टी खोपड़ी का नेता नहीं देखा हाई टेंशन लाइन तूटकर गिरने से युवक की मौत चार मासूम जुल से अलिगर्ण में 50 लाग की लूट का हुआ खुलासा ड्राइवर की मिली भगत से हुई थी लूट दूसरे चरण के मत्तान के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना डीम ने बहरी लोगों को दिये जिला छोडने के आदेश शाजापुर में मची आलू लूटने की होड कोल्ड स्टोरिज से सडकों पर फेका जा रहा हालू मत्तुरा में नगर निकाय चुनाओ के दौरान ड्रोन सी की जाएगी निगराने यूपी के उपमक्ष मंत्री ने किया फिरोजाबाद का दौरा भाजबा के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नात पांडे जनपद एठा पहुँचे उन्होंने वहां जेले कि नगर पालिका अध्यक्ष पद के लिए बीजेपी प्रत्याशी शालिनी गुपता वजनपद के सभी चेर्मेन प्रत्याशी ववाड सदस्य पद के प्रत्याशियों के पक्ष में महता पार्क में जनसभा को संबोधित किया इस पीच उन्होंने बसपा और सपा पार्टी पर भी जम कर निशाना साथा उन्होंने कहा कि मायवती के राजे में खुशाली ठी ही नहीं वहीं सपा के राजे में विशेश वर्ग का ख्याल रखा जाता था इस पीच उन्होंने आजम खान का नाम लिये बगएर कहा कि बचा कुछा काम सपा ने एक ऐसे मंत्री को नगर विकास का काम सौप कर पूरा कर दिया जो उल्टी खोपडी का था उन्होंने कहा मैंने सपा के नगर विकास मंत्री के जैसा उल्टी खोपडी का निता पूरे देश में नहीं देखा उन्होंने तुरे आफ लस्ता एकाई से मंद्री को रगरी का सफ़ा बुलाया अधियों से, इतना उल्टी खुबरी का मंद्री इस उस्तार में कहीं दिखाने के लिए, ना मेरा तुरे आफ समझ रहा, समझ रहा? बिजली विभाग और पुलिस की लापरवाही एक युवक वई स्कूल से घर लोट रे मासूब बच्चों पर भारी पड़ गई ट्रॉली में ओवरलोड भरी लकडी के उपर से लटक रहा हाई टेंशन लाइन का तार तूट कर नीचे गिर गया जिससे वहाँ से गुजर रहे बाइक सवार युवक की जलकर मौत हो गए जबकि चार मासूब बच्चे बुरी तरह जुलस गए जिना शाजापुर जिला अस्पताल में भरती कराए गया है डियम ने घटना पर दुख चताते हुए जाच के आदेश दिये हैं अलिगड में अनाज व्यापारी से हुई लूट का पुलिस ने खुलासा किया है 16 नवंबर को थाना खैर शेतर को करसुआ इलाके में घटना घटी थी इस मामले में पहले 50 लाग की लूट बताई गई थी फिर पीडित ने 5 लाग की लूट की तहरीर दी थी लूट की रकम कम करने के पीछे क्या कारण रहे ये पुलिस भी खुल कर नहीं बता रही है लेकिन घटना में शामिल तीन लोगों को गिरफतार किया गया है जबकि दो लोग अभी भी फरार है पुलिस ने उनके पास से 23,86,000 रुपे बरामत किये हैं बाकी की रकम के बारे में पुलिस पूचताच कर रही है पुलिस के अनुसार घटना में किशनलाल के ड्राइवर छोटे लाल ने लूट करने के लिए गाउं के दो लोगों को साया था किशनलाल को दिल्ली इस्थित नरेला मंडी से धान का पैसा लेका रहाना था और इसके लिए एक किराई की बोलेरो गाड़ी की बुकिंग कराई गई थी ड्राइवर छोटे लाल को रुपियों की रकम की पूरी जानकारी थी तब ही उसने अपने दोस्त अजय और पपुक से जानकारी साजा की और कुछ आने लोगों के साथ मिलकर वारदात को अंजाम दिया वाली मेन लूट पर एक लूट की घटना हुई थी जिसमें प्रिट ने अपने पास से पांच लाफ रुपए लूटा जाना बता रहता गटना वाली रात में ही अब रुपेरों का दिख्रिक लिए गया था वो जिदारी जाया थे जिदारी भी घराब होगी इससे वह बरामर्वादी है अब तक जो इनके पास से इस लूटी हुई रकम का ज़िस्ता था वह बरामर्वादी है 24 लाक रुपए बरामत किया गया है और इनका ये कहना है कि उस जो समय रकम लूटी गई थी वह लगबख 50 लाक रुपए था शेश जो फरार अभी उप थे हैं उनके पास से सेश रकम और उनकी गिरफारी किया जाना बाकी है इस सिल्सले में जोकि उन्होंने पांच लाक रुपए की ही रूट बताई था शेश रकम इनके पास कहां से आई गया है कि ये बाकी रकम जो इनके पास भूटिरों के पास मिली है जो उस गाड़ी से ही लूट ना बता रहे हैं वो कहां से आई थी और इतना लंबा कैस ट्रांजेक्शन कब हुआ कहां हुआ कि इसने किया जबकि दो लाक से अधिक के कैस ट्रांजेक्शन के मनाई है तो और यह बैंक से निकाली हुई रिकम भी नहीं थी तो इसके बारे में उनको संदर बित किया गया है और इंकम टेक्स के अधिकारी आके इस सिल्षिले में बातचीत करेंगे अभी मुझी हमारे पास है यूपी में नगर निकाहे के दूसरे चरण के चुनाओ के लिए आज पोलिंग पार्टियों को मतदान केंद्रों के लिए रवाना कर दिया गया है शाजापुर में आज सभी 527 पोलिंग बूतों के लिए पोलिंग पार्टियों को उनके गंतव्य के लिए भेज दिया गया है यहाँ कल यानि 26 नवंबर को नगर निकाहे के लिए मतदान होना है वहीं सुरक्षय व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए शाजापुर के डियम नरेंदर कुमार सिंग ने जिले में किसी भी बाहरी व्यक्ति के आने या रुकने पर रोक लगा दी है साथ ही चेतावनी दी है कि यदि कोई बाहरी व्यक्ति पहले से रुका है तो वो शेहर छोड़ दे देखे हमारी पोलिंग पार्टी शाजापुर से जलालाबाद से और तिलहर से और पुआया से यहां से रवाना हो रही है कुल हमारे पास चार नगर पालिकाएं हैं परिशत और छे टाउन एरियाज हैं सभी तैयारिया हमारी पोल्ण हैं इस समय हमारी पोलिंग पार्टी जरवाना हो रही हैं और हमने आचार सानिता के अनुपालन के लिए सभी को हिदायत दे रखी हैं अब ये कल से चुनाव प्रचार जब से बंद हुआ है हमने सभी होटलों पे छापे डलवाए हैं कहीं कोई बाहर का व्यत्ती जनपत में इस समय रहने के लिए अहर नहीं है क्या आपने कभी आलू की लूट देखी है अगर नहीं देखी तो आज हम आपको आलू की लूट दिखाएंगे जी हाँ शाह जहापुर जिले में इन दिनों कोल्ड स्टोरेज मालिक स्टोर को खाली करने के लिए कुंतलों आलू सडकों पर फेक रहे हैं लहाजा मुफ्त का आलू बटोरने के लिए लोग घरों से बोरियां लाकर इसे भरने में जुटे हैं वहीं लाचार किसान बस तमाशबीन बने हैं इस मामले में किसान हनीफ का कहना है कि बाजार में आलू का भाव बेहत कम हो गया है 20 रुपे में 6, 8 और 10 किलो आलू तक मिल जाते हैं वहीं कोल्ड स्टोरेज में रखे आलू को छुडाने के लिए उन्हें 50 किलो के एक बोरिक की कीमत 90 रुपे देनी पढ़ रही है ऐसे में उन्हें फायदे की जगा नुकसान उठाना पढ़ रहा है इस मामले में कोल्ड स्टोरेज के माले का कहना है कि भुकतान ना होने से उन्हें लाखों का नुकसान हो रहा है इसलिए वे स्टोर खाली कर रहे है तो किसान चुटा नहीं बारा है बजयार में इसका पोई बाराभ भुषखल नहीं बचा बहुन सब्सक्रा नहीं कैसी나 इसलिए आपका कितना पैसा बταकर पडिय्शूर्स सबब्ल 2000 में कि मील नुक्षान हो रहे है उत्तरप्रदेश निकाय चुनाओ के अंतरगत मत्रा में दूसरे चरण में मतदान होना है इसी को देखते हुए पुलिस लाइन में सुरक्षा व्यवस्था का प्लान तयार किया गया है इस संबन में जिलाधिकारी अर्विंद मलपा बंगारी ने बताया कि 249 पोलिंग सेंटर और 861 पूत बनाए गए है 95 सेंटरों पर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी कराई जाएगी 85 से अधिक समवेदन शील सेंटर है जहां वेब कास्टिंग की व्यवस्था की गई है जिले को 9 सुपर जोन, 24 जोन और 57 सेक्टरों में बाटा गया है इसके अलावा 5 ड्रोन्स की वी व्यवस्था की गई है दो ड्रोन्स को सी कला के लिए है, एक फरा के लिए और दो मत्रा जनपत के लिए है जहां भीड भाड अधिक रहती है उस इलाके पर ड्रोन्स के जरिए नज़र रखी जाएगी इसके संबन में आपको आउगत करा दे कि जनपत में पर 239 पोलिंग सेंटर से एंड आराउंड 8 61 बूल्स है इसके जो 239 पोलिंग सेंटर से पे 95 सेंटर से वीडियोग्राफी और अन्य तरिके से जो फोडियोग्राफी बन्ती लगा दी गई है और 85 जो 27 प्लस है उस पे व्यब कास्टिंग की विवस्ता की गई है और चांग को नाइन सुपर जोन 20 एफटी फ़र जोन्स और 57 सेंटर में ट्रमास्टर से में बाटी गई है और इसके इते रिक पांच ड्रोन की विवस्ता की गई है पांच दो कोशी के लिए एक फराख लिए और दो मतरा जनपद के लिए जहां जब भीड़ बाड़ रहा है उसके लिए निगानी के लिए अताकि कोई कोई इस्तिमाल क्या जा रहा है मल्टी ओस्तिमाल किया जा रहा है मतलब इसमें एक कंट्रन नीट से से दो बैलेट चलेगी और सिर्फ नगर निगाम में यह इवियम का इस्तिमाल हो रहा है तो एक कंट्रल उनिट से एक एक मेर पत के लिए और एक जो पास्षाग पत के लिए जो भी वोट रहे अपना वोट कास्ट का सकता है मत्रा के लिए मंडी जगह है इसको हैं पुलिस बल्बी मिल चुका है कराने के लिए पूरी हो चुकी है जैसा आप देखी रहे हैं कि पुलिस की ब्रीफिंग अभी और्गनाइस की की त्यारी है पुलिस रान ग्राउंड पर इससे पहले चुनाव आयो तुरा मीसी करके ज़रूरी दिशा निर्देश अमनों को देविए गाए है आज शाम पात व से एक कंपनी सेंट्रल परामिरेटरी फोर्स सी यार पीए में मिली है इसको हम लोग फ्लेग मार्च करा रहा है निरंतर समयधन शील चेत्रों इससे आज चाहता है वंकोसी में हुआ है आज कंपनी पी एसी जो में मिली है इसको पॉल वाइस बुथ वाइस लगाया जा रहा प्रदेश के मुख्य मंत्री दिनेश शर्मा फिरोजाबाद के सिरसा पहुचे उन्हें सुबह 11 बजे सिरसा गंजाना था लेकिन उनका कारेक्रम बदल गया उनका हेलिकॉप्टर दो पहर दो बजे पुलिस लाइन पर बने हेलिपैड पर उत्रा जहां पहले से मौजूद भाजपा निताओं ने उनका स्वागत किया। फिरोजाबाद की जमीन पर पहर रखते ही डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कांच के उद्योग के बाबत जानकारी ली। उसके बाद विकार में सवार होकर सिरसा गंज के लिए रवाना हो गए। डिप्टी सीम ने सिरसा गंज अगर पालिका से भाजपा पित्याशी संत कुमार के पक्ष में मतदान करने की अपील की।